नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की आठवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक अभ्यास सागर के पाठ दस, बातचीत की कला के व्याकरण से संबंधित प्रश्न करेंगे। यह पाठ संधि पर आधारित है। आज हम स्वर संधि व उसके भेदों के विषय में जानेंगे। तो आइए पाठ शुरू करते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं। जैसा कि आपको बताया गया है कि यह पाठ संधि पर आधारित है तो हम सबसे पहले संधि की परिभाषा देखते हैं, तभी हमको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आएँगे। तो ये देखिए, यहाँ पर परिभाषा दी गई है। जब दो ध्वनियाँ निकट होने पर आपस में मिल जाती हैं और एक नया रूप धारण कर लेती हैं, तब संधि मानी जाती है। कि दोबारा ध्यान दीजिए, जब दो ध्वनियाँ निकट होने पर आपस में मिल जाती हैं और एक नया रूप धारण कर लेती हैं, तब वहाँ संधि होती है। ठीक है, तो आइए पहले प्रश्न देख लेते हैं। पहला, नीचे दिए गए शब्दों की रचना पर ध्यान दीजिए। ये शब्द दिए गए हैं चराचर, तो ये दो कौन से दो शब्दों के मेल से बना है? चर जमा अचर। सर्वाधिक, सर्व जमा अधिक या सर्वधन अधिक। अभीष्ट, अभिधन इष्ट। महोदय, महाधन उदय। ठीक है, तो इन शब्दों की रचना कैसे हुई है? इनके आपस में जुड़ जाने से, इन शब्दों के आपस में जुड़ जाने से नए शब्द की रचना हुई है। चर धन अचर से किसकी रचना हुई है? चराचर की। ठीक है, एक नया शब्द मिला है हमें। अब आगे देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों को उदाहरण के अनुसार लिखते हुए बताइए कि शब्द के अंतिम वर्ण में कौन सा स्वर है। ये देखिए, ये शब्द है चर और इसका जो अंतिम स्वर, अंतिम वर्ण है वो क्या है? र। तो इसमें कौन सा स्वर छिपा हुआ है? इसमें र आधा है और अ स्वर छिपा हुआ है इसमें। ठीक है, जितने भी वर्ण हैं उनमें स्वर छिपे हुए हैं। देखिए, जैसे क है, क व्यंजन है एक, अगर हम इसे क को तोड़ें तो हमें क्या मिलेगा? आधा क जमा अ, इसमें अ स्वर छिपा हुआ है। उसी तरह से ख, ख में भी आधा ख जमा अ।
तो जितने भी ये व्यंजन हैं उनमें, जितने भी वर्ण हैं उनमें स्वर छिपा हुआ है, ठीक है। तो अगर क को हम तोड़ेंगे तो ऐसे बनेगा और ख को यदि हम तोड़ते हैं तो ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं सर्व। अब व में आधा व है जमा अ, ठीक है। उसी तरह से इस शब्द में अभी, अब इसमें आधा भ है और क्या जुड़ा हुआ है इसमें? ई, छोटी ई, ठीक है। महा, महा शब्द में ह आधा है और उसमें आ स्वर जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब ध्यानपूर्वक पढ़िए। जब चर शब्द में, जब चर शब्द में अचर शब्द जुड़ता है तो नया शब्द चराचर बनता है। जैसा हमने यहाँ पे पढ़ा था, ये देखिए ये चर शब्द है, जब इसमें अचर जुड़ जाता है तो हमें नया शब्द क्या मिलता है? चराचर, ठीक है। तो उसी का उदाहरण दिया गया है यहाँ पे। चर का अंतिम, चर का अंतिम क्या है? अ, यानी ये देखिए र है ना, तो र अब की रचना अभी हमने कैसे बनाई थी? आधा र जमा अ। स्वर और अचर का प्रथम अ, यानी कि चर का अंतिम यानी अ और अचर का प्रथम यानी कि अ, छोटा अ, ठीक है। स्वर मिलकर आ बनता है। ये देखिए जैसे ये चर है, ठीक है, इसमें अ स्वर जुड़ा हुआ है, र में अ स्वर जुड़ा हुआ है और अचर का अ, इन दोनों को, इन दोनों ध्वनियों के निकट आने से क्या बन जाएगा? आ, बड़ा आ की रचना होगी, ठीक है। और फिर क्या बनेगा हमें, क्या मिलेगा हमें? चराचर। नया शब्द हमें क्या मिलेगा? चराचर, ठीक है। अब आप बताइए कि अ और अ मिलकर किस स्वर में बदल गए? कोष्टक में अपना उत्तर लिखिए। अब हमें पता है अ और अ मिलकर क्या बनेंगे? बड़ा आ, ठीक है। दो ध्वनियों के इस प्रकार के मेल को संधि कहते हैं। आप कोई और उदाहरण ले लीजिए, जैसे कि हम उदाहरण ले लेते हैं पर, पर जमा अधीन ले लेते हैं, ठीक है, या पर धन अधीन। इस इस चिन्ह को हम धन भी बोल सकते हैं, पर धन अधीन। अब इसमें देखिए, ये अगर हम इसको, इसके अंतिम को तोड़ते हैं तो हमें क्या मिलेगा? प अगर हम र को तोड़ते हैं, ठीक है, आधा र, इसमें अ छिपा हुआ है तो इसका अंतिम क्या हुआ? अ हुआ। और इसका प्रथम क्या हुआ? इसका प्रथम भी अ हुआ। तो जब ये दोनों, इसका पर का अंतिम और अधीन का प्रथम, ये दोनों ध्वनियाँ जब आपस में मिलती हैं तो हमें क्या मिलेगा? बड़ा आ। तो ये क्या बन जाएगा इसका? पराधीन। ठीक है, या एक और उदाहरण ले लेते हैं, मत धन अनुसार। अब इससे हमें क्या प्राप्त होगा? अगर हम इस त को तोड़ें तो इस त में अ जुड़ा हुआ है, अस्वर जुड़ा हुआ है, और इसका प्रथम क्या हुआ? अ। तो ये अ और ये अ, यानी कि इसका, इस आधे त का अ और इसका अ मिलकर क्या बन जाएंगे? आ। ठीक है, मत का अंतिम क्या हुआ? अ हुआ, और अनुस्वार का प्रथम क्या हुआ? वो भी अ। तो ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? आ। तो हमें यहाँ पर क्या प्राप्त होगा? नया रूप क्या बनेगा? मतानुसार। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। हमने ये देखा, जब दो ध्वनियाँ निकट होने पर आपस में मिल जाती हैं और एक नया रूप धारण कर लेती हैं तब संधि मानी जाती है। जब दो शब्द आपस में मिलते हैं और पहले शब्द का अंतिम स्वर तथा दूसरे शब्द का पहला स्वर मिलकर एक नए स्वर का निर्माण करते हैं तो उसे हम स्वर संधि कहते हैं। अभी हमने संधि की परिभाषा पढ़ी, अब हम स्वर संधि की परिभाषा पढ़ रहे हैं। स्वर संधि जो संधि का एक भेद है। दोबारा देखिए, जब दो शब्द आपस में मिलते हैं और पहले शब्द का अंतिम स्वर तथा दूसरे शब्द का पहला स्वर मिलकर एक नए स्वर का निर्माण करते हैं तो इसे स्वर संधि कहते हैं। जैसे चराचर में इसका अंतिम अ और इसका प्रथम अ मिलकर बड़ा आ, नए स्वर का निर्माण हुआ है ना, तो वहां पर क्या होगा? स्वर संधि। स्वर संधि के पांच भेद हैं। स्वर संधि के कितने भेद हैं? पांच। दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि। ठीक है, तो हम सबसे पहले दीर्घ संधि के विषय में पढ़ेंगे। इस उदाहरण को हम तब देखेंगे, पहले हम परिभाषा देख लेते हैं।
जब दो एक समान स्वर आपस में मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, दीर्घ का मतलब बड़ा, जब दो एक समान स्वर आपस में मिलकर दीर्घ हो जाते हैं तो उसे दीर्घ संधि कहते हैं। ये देखिए, जैसे अ धन अ मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ा आ। अ धन आ मिलकर भी क्या बनेगा? बड़ा आ। आ धन अ मिलकर क्या बनेगा? आ। और आ धन आ मिलकर भी आ, यानी कि छोटा अ हो या बड़ा अ हो, दोनों मिलकर बड़े आ का नए स्वर का निर्माण करेंगे। ठीक है, उसी तरह से ई और ई मिलकर बड़ी ई का निर्माण होगा। उसी अगर छोटी ई है तब भी, और छोटी ई और बड़ी ई मिलकर भी बड़ी ई बनेगी, और बड़ी ई और छोटी ई है तो तब भी बड़ी ई बनेगी। उसी तरह से ये देखिए, ऊ और ऊ है तो बड़ा ऊ बन जाएगा, छोटा ऊ और बड़ा ऊ मिलकर भी बड़े ऊ का निर्माण करेंगे, बड़ा ऊ और छोटा ऊ हो तब भी बड़े ऊ का निर्माण होगा। तो आप इन्हें ध्यान से देखिएगा, इन्हें ध्यान में रखिएगा, तभी आप दीर्घ संधि कर पाएंगे। ठीक है, अब हम इसके उदाहरण देखते हैं। निम्नलिखित शब्दों में संधि कीजिए, जैसे अन्न जमा अभाव। अब इस न में आपको पता है अ छिपा हुआ है, अ स्वर छिपा हुआ है और इसका प्रथम। अब ये भी अ है, ये भी अ है, तो दोनों मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ा आ। ठीक है, तो क्या बन जाएगा हमारा? अना भाव। ठीक है, उसी तरह से शिव जमा आल्य या शिव धन आल्य। अब इस व में आपको पता है अ छिपा हुआ है, अस्वर, और ये बड़ा आ है, तो बड़ा आ, इसका अ और इसका बड़ा आ मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ा आ, यानी शिवालय। इसका निर्माण होगा, नया शब्द क्या मिलेगा हमें? शिवालय। उसी तरह से अगला शब्द देखिए, अगला उदाहरण, गिरी जमा ईश। अब ये देखिए, र पे छोटी ई की मात्रा है, यानी कि छोटी ई और ये बड़ी ई, दोनों मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ी ई, तो क्या बनेगा? गिरीश। गिरी जमा ईश, गिरीश। अगला उदाहरण है भानु जमा उदय। अब ये छोटा ऊ है न पे, छोटा ऊ धन छोटा ऊ, तो क्या बनेगा? बड़ा ऊ बन जाएगा, तो क्या होगा? भानुदय। रेखा जमा अंकित या रेखा धन अंकित। अब ये भी आ है और ये अ है, आ और अ मिलकर आ का निर्माण करेंगे, तो रेखांकित।
वार्ता धन आलाप, अब इसमें आ है, इसमें भी आ है, तो क्या बन जाएगा? वार्तालाप। ठीक है, दोबारा देखिए, अन्न जमा भाव अनाभाव। हम एक बार उदाहरण दे बना लेते हैं इसका। जैसे ये हमें दिया गया है अन्न धन अभाव, तो इसका क्या बना? अना भाव। ये कैसे बना? ये देखिए, ये इसका प्रथम, इसका प्रथम क्या है? अ है, और इसका अंतिम भी न में क्या छिपा हुआ है? अ छिपा हुआ है। तो ये अ और ये अ मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ा आ। तो हमारा क्या बन गया? अना भाव। सॉरी, यहाँ पे ऐसे आएगा अ आधा न फिर पूरा न, अना भाव। तो इस तरह से बनेगा। जैसे ये था भानु, जैसे ये गिरी वाला उदाहरण लेते हैं, गिरी जमा ईश या गिरिधन ईश। अब इसमें इस र में छोटी ई है, ये तो आपको पता ही है, और ये इसका प्रथम बड़ी ई, तो ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे? बड़ी ई। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? गिरीश। ठीक है, उसी तरह से ये उदाहरण देख लेते हैं, भानु जमा उदय। अब ये देखिए, ये छोटा ऊ और ये भी छोटा ऊ मिलकर बड़े ऊ का निर्माण करेंगे, तो क्या बन जाएगा? भानुदय। बड़ा हो जाना यानी कि दीर्घ। तो ये सभी किसके उदाहरण हैं? दीर्घ संधि के उदाहरण हैं। तो आप इन्हें ध्यान में रखिएगा, एक बार इन्हें खुद से पढ़िएगा, तब आपको अच्छे से ये संधि समझ में आ जाएगी। अब हम गुण संधि के विषय में पढ़ेंगे। अब गुण संधि, पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं, फिर इसके उदाहरण करेंगे। यदि अ या आ के बाद ई या ई, उ या औ अथवा री आए तो दोनों मिलकर क्रमशः ए, ओ और अर हो जाते हैं, इसे गुण संधि कहते हैं। दोबारा ध्यान दीजिए कि यदि अ और आ के बाद या अगर ई और ई आए तो क्या बनेगा? ए बनेगा। उ और औ आए तो क्या बनेगा? ओ बन जाएगा। ठीक है, और अगर अ और आ के बाद री आए, री की मात्रा, तो क्या बनेगा? अर हो जाएगा। तो इसे हम क्या कहेंगे? गुण संधि कहेंगे। ये देखिए, अ के बाद ई आया है तो क्या बनेगा? ए।
एड़ी वाला, छोटा ए, ठीक है? अ के बाद अगर बड़ी ई आए तब भी ए बनेगा, आ के बाद ई आए तब भी ए बनेगा और आ के बाद बड़ी ई आए तब भी ए बनेगा, ठीक है? उसी तरह से अ के बाद अगर उ आए तो ओ बनेगा, अ के बाद बड़ा उ आए तब भी ओ बनेगा, आ के बाद उ आए तो भी ओ बनेगा और आ के बाद बड़ा उ आए तब भी क्या बनेगा? ओ बनेगा। और अ के बाद री आए तो उसका क्या हो जाएगा? अर। और आ के बाद री आए तब भी क्या बनेगा? अर। ठीक है? तो अब हम इसके उदाहरण देखते हैं। ये क्या है? गुण संधि। तो गुण संधि के अब उदाहरण समझेंगे हम। पहला देखते हैं, देवधन इंद्र। अब ये देखिए, अब व में आपको पता है अ छिपा हुआ है, अ स्वर, और ये ई है। अब अ के बाद क्या आया है? ई आया है ना, तो अगर अ के बाद ई आए तो क्या बनेगा? ए बनेगा। अ के बाद, ये देखिए, अ के बाद ई आए तो क्या बनेगा? ए बनेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? देव जमा इंद्र यानी देवेंद्र, एक ही मात्रा बन जाएगी ना, तो देवेंद्र हो जाएगा इसका। देव जमा ईश या देवधन ईश। अब इसमें आपको पता है व में अंत अ है, अस्वर, और ये बड़ी ई की मात्रा है, और इसका प्रथम क्या है? बड़ी ई। तो ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे? ए की मात्रा यानी देवेश। अगला उदाहरण, महाधन इंद्र। महाधन इंद्र। अब ये आ है और ई, आ और ई मिलकर ए बनाएंगे तो क्या बन जाएगा? महेंद्र। चंद्र जमा उदय या चंद्रधन उदय। अब इसमें अ छिपा हुआ है, अस्वर, और ये उ है। अगर अ के बाद उ आ जाए तो क्या बनेगा? ओ बनेगा, है ना। अ के बाद यदि उ आ जाता है तो ओ बनेगा। तो क्या बन जाएगा इसका? चंद्रधन उदय का चंद्रोदय। अगला उदाहरण, महाधन उत्सव। अब आ और उ दोनों मिलकर क्या बन जाएगा? ओ बन जाएगा। आ धन उ क्या बन जाएगा? ओ, महोत्सव। महाधन उत्सव, महोत्सव। देवधन ऋषि। अब री की मात्रा आ गई है अ के बाद। ये देखिए यहाँ पे व में अ स्वर छिपा हुआ है और इसमें प्रथम री की मात्रा आ गई है, तो अर हो जाएगा, अर ध्वनि आएगी। जैसे देवर्षि, देवर्षि बोलो, बोल के देखिए आप, तब आपको उच्चारण करके देखिए आप इसका, तो आपको अर की ध्वनि आएगी। अभी हमने पढ़ा था कि अ के बाद अगर री आए तो अर बन जाएगा, चाहे आ के बाद री आए तब भी अर बनेगा।
महाधन ऋषि, महर्षि, महाधन ऋषि महर्षि, ठीक है। तो ये थे गुण संधि के उदाहरण। अब आगे हम वृद्धि संधि के बारे में पढ़ेंगे। यदि अ या आ के बाद ए या ऐ आए तो दोनों के स्थान पर ए तथा ओ या ओ आए तो दोनों के स्थान पर ओ हो जाता है। इसे वृद्धि संधि कहते हैं। वृद्धि यानी वृद्धि हो जाना, बढ़ जाना। जैसे अगर अ या आ के बाद छोटी ए आए या बड़ी ए आए तो दोनों के स्थान पर ए हो जाएगा, ठीक है, बड़ी ए हो जाएगी मतलब। और ओ या औ के आए तो दोनों के स्थान पर बड़ा ओ हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए, देखिए अ के बाद ए आए तब भी बड़ा ए बनेगा, अ के बाद बड़ी ए आए तब भी बड़ा ए बनेगा, आ के बाद ए आए तब भी बड़ा ए और आ के बाद ए आए तब भी बड़ा ए ही बनेगा। उसी तरह से अ के बाद अगर ओ आए तो बड़ा ओ हो जाएगा और अ के बाद छोटा ओ आए तब भी बड़ा ओ हो जाएगा और अ के बाद बड़ा ओ आए तब भी क्या बनेगा, बड़ा ओ बनेगा, यानी कि उनमें वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। अब हम इसके उदाहरण देखेंगे तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए, पहला उदाहरण है एक धन एक, एक धन एक। अब आपको पता है क में अ स्वर छिपा हुआ है, अ और ए मिलकर बड़ी ए बन जाएंगे तो क्या बन जाएगा, एक जम धन एक एक एक, ठीक है। ये ये दो मात्राएं बड़ी एक ही होती हैं, ठीक है। सदा धन एव, अब इसमें आ और ए मिलकर बड़ी ए बनेगा, है ना, वृद्धि हो जाएगी ना, तो क्या बन जाएगा, सदैव। इसमें आ छिपा हुआ है और ये ए है, आ जमा ए, आ जमा ए क्या बन रहे हैं, बड़ा ए बन रहा है ना, तो क्या हो जाएगा, सदा जमा एव सदैव। अगला उदाहरण महा जमा ऐश्वर्य। अब ये आ है और ये ए है, तब भी क्या बनेगा, बड़ा ए ही बनेगा ना, तो महेश्वर्य। ह पे लग जाएगी दो मात्राएं और श्वर्य आ जाएगा पीछे, ठीक है। ये इस मात ये वाला जो मात्रा है और ये मिलकर क्या बन गए हैं, बड़ी ए बन गए हैं, है ना, तो क्या हो जाएगा, महाधन ऐश्वर्य महेश्वर्य। परम धन ओजस्वी। अब ये इसमें अ है और इसमें ओ है, तो क्या बनेगा, बड़ा ओ बनेगा, तो क्या बन जाएगा, परमोजस्वी, परमोजस्वी।
महाधन औषध, आ और ओ मिलकर क्या बनेगा? बड़ा ओ बनेगा, महौषध। महाधन औषध, महौषध। ठीक है, तो हमने दीर्घ संधि, गुण संधि और वृद्धि संधि के विषय में पढ़ा। अब आगे हम एक और संधि देखते हैं, यण संधि। यण संधि की परिभाषा देखते हैं पहले, फिर इसके उदाहरण करेंगे। यदि ई या बड़ी ई, उ या बड़े उ और री के बाद कोई दूसरा स्वर आए, ध्यान दीजिए, छोटी ई और बड़ी ई, छोटे उ और बड़े उ और री के बाद कोई दूसरा स्वर आए तो ई ई का क्या हो जाएगा? छोटी ई और बड़ी ई का क्या हो जाएगा? य बन जाएगा। और छोटे उ और बड़े उ का क्या बन जाएगा? व बन जाएगा। इसे आप ध्यान में रखिए कि छोटी ई और बड़ी ई का क्या बनेगा? य बनेगा। छोटे उ और बड़े उ का मिलकर क्या बनेगा? छोटे उ और बड़े उ आता है अगर तो क्या बनेगा? व बनेगा। और री का र हो जाता है, तो इसे हम क्या कहेंगे? यण संधि कहेंगे। री का क्या हो जाएगा? र। अब देखिए, छोटी ई है ये, उसके बाद कोई अन्य स्वर आ गया, दूसरा स्वर आ गया, अ आ गया, तो इसका क्या बन जाएगा? य बन जाएगा। छोटी ई जमा अ क्या बन जाएगा? य बन जाएगा। और छोटी ई जमा आ है तो क्या बनेगा? या। ध्यान दीजिए, अगर अ आए ई के बाद तो य बनेगा और ई के बाद आ आए तो या बनेगा। उसी तरह छोटे उ के बाद यदि अ आता है तो व बनेगा। छोटी ई के बाद ए आता है, एड़ी वाला ए, तो क्या बनेगा? ये बनेगा, ये। और छोटे उ के बाद अगर छोटी एड़ी आत, ए आता है तो वे बनेगा। और री के बाद आ स्वर आता है तो क्या बनेगा उसका? रा। री के बाद आ स्वर आता है तो क्या बनेगा? रा। ये आप ध्यान में रखिएगा। ई धन अ य, ई धन आ या, उ धन अ व, ई धन ए ये, उ धन ए वे और री धन आ क्या बन जाएगा? रा। अब हम इसके उदाहरण देखेंगे, उदाहरण से आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नीचे लिखे शब्दों में उदाहरण के अनुसार संधि कीजिए। अब ये पहला उदाहरण है, यदि जमा अपि। यदि जमा अपि क्या बन जाएगा? यद्यपि। अभी हमने पढ़ा था ना कि ई, इसमें ई है, छोटी ई, और ये कोई दूसरा स्वर आ गया तो इसका क्या बन जाएगा? य बन जाएगा, है ना। अभी हमने पढ़ा था कि अगर ई धन अ आ जाए तो य, य बन जाएगा उसका, तो क्या बन जाएगा? यद्यपि। इति जमा आदि या इति धन आदि। अब इसमें भी आपको पता है ये छोटी ई है और ये आ है, तो क्या बनेगा? तब या बनेगा। पहले अ था तो य बना, अब आ आ गया तो या बन जाएगा, तो क्या बना? इत्यादि। अगला उदाहरण, प्रति धन एक। अब ये क्या है? छोटी ई है और ये ए है, तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा, ये। तो क्या बनेगा? प्रति धन एक प्रत्येक। अगला उदाहरण, अणु धन एषणा, अणुधन एषणा। अब इसमें देखिए, इसमें है उ, इसमें उ है और ये क्या है? ए। उ और ए क्या बनेगा? उ और ए को मिलाकर वे बन जाएगा। उ और ए को मिलाकर वे बन जाएगा, तो अणु धन एषणा का अन्वेषणा। अगला उदाहरण, पितृ धन आगमन। तो ये री की मात्रा है, री के बाद आ आ गया तो वो रा बन जाएगा, है ना। तो इसे किस तरह से लिखा जाएगा? पित्रागमन, मतलब आधा त भी आ रहा है और रा भी आ रहा है उसमें, तो पित्रागमन, ठीक है। तो इस तरह से लिखा जाएगा ये। री के बाद आ आ गया तो रा बन जाएगा ना उसका, तो पित्रागमन, ठीक है। तो ये थे यण संधि के कुछ उदाहरण। तो आज हमने स्वर संधि व उसके भेदों के विषय में पढ़ा। आशा करती हूँ आपको सभी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप भी इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा, तभी आपको ये सभी संधि अच्छे से समझ में आएंगी। अगली वीडियो में हम इसी पाठ के आओ दोहराएं से संबंधित प्रश्न करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।